नमस्कार। कल फिजिक्स के second paper wave and oscillations में हमने कपल्ड ऑसिलेटर का क्या अर्थ है यह जाना था और कपल्ड ऑसिलेटर के लिए किस प्रकार की समीकरण बनेगी इसकी हमने जानने का प्रयास किया था। थोड़ा सा बात को पुनः जोड़ते हुए जिस प्रकार से जो चित्र मैंने ए और बी दिखाए हैं, उसमें जब हम कपल्ड ऑसिलेटर की साम स्थिति से थोड़ा विस्थापन करके उसको रिलीज करते हैं तो किस प्रकार के गति होगी उसकी समीकरण मैंने एक और दो से लिखी थी और इस समीकरण को हमने हल किया था। समीकरण के हल पर हमको समीकरण तीन और चार प्राप्त हुई थी, जिसमें हमने ओमेगा ज़ीरो और ओमेगा वन इंट्रोड्यूस किया था। ओमेगा ज़ीरो को आपको ध्यान होगा हमने नेचुरल फ्रीक्वेंसी कहा था। इस ऑसिलेशंस की स्टडी करने के लिए हमने कुछ कोऑर्डिनेट सिस्टम डिफाइन किए थे और उस कोऑर्डिनेट सिस्टम को हमने कहा था capital X is equals to x one plus x two and capital Y is equals to x one minus x two. आपको ध्यान होगा एक्स वन और एक्स टू जो दोनों जो ऑसिलेटर्स हैं जिनके द्रव्यमान एम माने गए थे, लंबाई एल मानी गई थी, उन दोनों के विस्थापन है, जिसको कि मैंने x1 और x2 को दूसरे चित्र में दिखाया है। अब ये जो कैपिटल X और कैपिटल Y से हमने जो दो कोऑर्डिनेट डिफाइन किए हैं, यदि हम इन दोनों के डबल डिफरेंशिएशन से समीकरण को लिखें तो हम समीकरण लिख सकते हैं। देखिएगा किस प्रकार से लिखा है, d two x by d t square is equals to d two x one by d t square plus d two x two by d t square. और बिल्कुल इसी प्रकार से यह समीकरण बाई के लिए भी लिखी गई है। अब आप देखिए समीकरण तीन और चार, समीकरण तीन और चार जो ओमेगा ज़ीरो में है, जो एक और दो के हल से प्राप्त हुई हैं, सरल आवर्त गति की, तो उन दोनों समीकरणों को जोड़ दें, समीकरण तीन और चार को। समीकरण तीन कौन सी है आपको याद होगा, अभी हमने बताया था d two x one by d t square plus omega zero x one is equals to minus k by m x one minus x two, जबकि समीकरण चार है d two x two by d t square plus omega zero square x two is equals to minus k by m x two minus x one. अगर हमने इन दोनों समीकरण को ऐड कर दिया है तो हमें समीकरण प्राप्त क्या हो रही है, दोनों को देखिएगा। दोनों समीकरणों को ऐड करने पर इस प्रकार की समीकरण प्राप्त हो रही है d two x one by d t square plus omega zero square x one plus d two x two by d t square plus omega zero square x two. इन दोनों टर्म को कंबाइन कर लें तो यह समीकरण प्राप्त हो रही है d two x one plus x two by d t square plus omega zero square x one plus x two is equal to zero. अब हम चूंकि हमने कैपिटल एक्स कोऑर्डिनेट डिफाइन किया है, कैपिटल एक्स को कहा है x one plus x two, इसलिए हम x one plus x two के स्थान पर कैपिटल एक्स लिख सकते हैं। और जब हम कैपिटल एक्स लिखेंगे तो इक्वेशन हमें प्राप्त हो गई है d two x by d t square plus omega zero square x, और मैंने इसको इक्वेशन पाँच से मार्क कर दिया है। जिस प्रकार से हमने दोनों इक्वेशंस को ऐड किया, अब हम इक्वेशन चार को इक्वेशन तीन से सब्ट्रैक्ट करते हैं, घटाते हैं, तो घटाने पर हमें जो समीकरण प्राप्त हो रही है वो ये समीकरण प्राप्त हो रही है d two x one minus x two by d t square plus omega zero square x one minus x two plus two k by m x one minus x two is equal to zero. हमने दूसरा कोऑर्डिनेट डिफाइन किया था कैपिटल वाई से और उसको कहा था x one minus x two. तो हम क्या कर रहे हैं कि x one minus x two के स्थान पर कैपिटल वाई लिख रहे हैं और इस प्रकार से हमको इक्वेशन सिक्स प्राप्त हो रही है d two by d t square plus omega zero square y plus two k by m y is equal to zero. इस इक्वेशन को हम इस प्रकार से लिख रहे हैं d two by d t square plus omega zero square plus two k by m of y is equal to zero, और मैंने इस इक्वेशन को नंबर सिक्स कहा है। तो हमें इन दोनों कोऑर्डिनेट को डिफाइन करने से दो नई इक्वेशंस प्राप्त हो गई हैं। जो दो नई इक्वेशंस प्राप्त हुई हैं वो पाँच और छः है। खास बात क्या है, विशेष बात यह है कि जो ये समीकरण प्राप्त हुई है नॉर्मल कोऑर्डिनेट को डिफाइन करने से, वो समीकरण बेसिकली, अ, सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर की समीकरण से हैं, सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर की इक्वेशंस हैं, और हम उन इक्वेशंस को इस प्रकार से लिख सकते हैं। किस प्रकार से, देखिए इस प्रकार से d two x by d t square is equal to minus omega one square x and second equation can be written like this d two by d t square is equal to minus omega two square by y. तो यहाँ पर ओमेगा वन और ओमेगा टू हमने इंट्रोड्यूस किया, तो यहाँ पर ओमेगा वन जो इक्वेशन पाँच से आ रहा है उसका मान ओमेगा जीरो है, जबकि omega two equation number six से निकल के आ रहा है उसका मान square root of omega zero square plus two K by M है। अब जो विशेष बात समझने की है वह है ये है कि हमने जो कोऑर्डिनेट कैपिटल एक्स और वाई डिफाइन किए थे उनके एडिशन और सब्ट्रैक्शन से हमें दो इक्वेशंस मिली हैं जो सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर की इक्वेशंस हैं। और इस प्रकार से हम कपल्ड ऑसिलेटर में इस तरह के कोऑर्डिनेट्स के रूप में इन इक्वेशंस को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और ख़ास बात, जो विशेष बात है वो ये आती है कि जब हम इस तरीके की इक्वेशंस को रिप्रेजेंट करते हैं तो इसमें केवल वेरिएबल केवल और केवल एक ही होता है। अब आप कल्पना करें, यदि मान लीजिएगा x1 बराबर x2 है, यदि x1 बराबर x2 है तो डेफिनेटली कैपिटल वाई बराबर जीरो हो गया, कैपिटल वाई बराबर जीरो हो गया और दोनों के जो विस्थापन है वो समान है। अतः इक्वेशन जो रह जाती है d two x by d t square plus omega zero square x is equals to zero. इसका अर्थ हुआ कि इस केस में जो कपलिंग की गई है उसका कोई प्रभाव नहीं है और ऑसिलेटर की जो स्थिति है वह अनकपल्ड जैसी होगी, दोनों ऑसिलेटर एक ही फेज में होंगे, समान कला में होंगे और इसकी लेंथ जो है स्प्रिंग की उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, अर्थात ना एक्सटेंशन होगा ना कंट्रैक्शन होगा और वह एक ही फ्रीक्वेंसी से जो वाइब्रेशंस करेगी, जैसा कि मैंने इस डायग्राम में लेफ्ट साइड में दिखाया है। लेकिन मान लीजिएगा कैपिटल एक्स बराबर जीरो हो जाए, कैपिटल एक्स बराबर जीरो हो गया, इसका अर्थ हुआ x one is equal to minus x two. तब उस केस में जो समीकरण हमें प्राप्त होगी, आप देखिए किस प्रकार से दूसरी समीकरण प्रभावी हो जाती है। और इस केस में जो दोनों ऑसिलेटर हैं वो विपरीत कला में कंपन करेंगे, अर्थात दोलकों की जो अब आवृत्ति है वह पहली वाली जो आवृत्ति केवल ओमेगा जीरो थी उससे ज़्यादा होगी, दोनों एक दूसरे के विपरीत कला में होंगे। और विशेष बात क्या है कि स्प्रिंग या तो एक्सटेंशन में होगी या कंट्रैक्शन में होगी, यानी कि या तो वो प्रसारित होगी अथवा वो संकुचित होगी। और निश्चित रूप से जब ऐसी स्थिति होती है, अर्थात दोनों ऑसिलेटर विपरीत कला में कंपन करें, तो उस केस में कपलिंग इफेक्ट प्रभावी हो जाता है, जैसा कि मैंने इन दोनों डायग्राम्स में बताया है। जो पहला डायग्राम है उसमें जो स्प्रिंग है उसका एक्सटेंशन हो रहा है, उसकी लंबाई में वृद्धि हो रही है, जबकि जो दूसरा डायग्राम है उसकी लंबाई में कंट्रैक्शन हो रहा है, संकुचन हो रहा है। तो ऐसे केस में जो कपलिंग है वो इफेक्टिव हो जाती है और दोनों जो ऑसिलेशंस हैं वह ऑसिलेशंस विपरीत कला में कंपन करते हैं। तो हमने दो तरह की बात देखी और दोनों तरह की बात में जो मोड ऑफ वाइब्रेशंस हैं उनकी फ्रीक्वेंसी फिर किस प्रकार से निकलेगी उसको हम सीख लेते हैं। आप देखिए, हमने इस ऑसिलेशंस की इक्वेशन ऑफ मोशन को ड्राइव करने के लिए कोऑर्डिनेट कैपिटल एक्स और वाई डिफाइन किया। इस तरह के जो कोऑर्डिनेट्स हैं, जैसा मैंने शब्द यूज किया है, हम इनको नॉर्मल कोऑर्डिनेट्स कहते हैं। नॉर्मल कोऑर्डिनेट विशेष कोऑर्डिनेट है, एक विशेष तरह के पैरामीटर्स हैं। किस तरह के? कि हम इन पैरामीटर्स की मदद से किसी नियत गुणांक वाली जो भी रेखीय समीकरण है उसमें इस गति को प्रदर्शित कर सकते हैं। विशेष बात यह है कि प्रत्येक समीकरण में केवल और केवल एक ही डिपेंडेंट वेरिएबल होता है, अलग-अलग हो जाते हैं। अर्थात normal coordinate of a coupled oscillate coupled system are the parameter in which the equation of motion of the system can be written as a set of linear differential equation with constant coefficient and in which each equation contains only one dependent variable. इसमें दो इंपॉर्टेंट पॉइंट आ रहा है कि जो लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशंस आ रही हैं उस लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशंस में कांस्टेंट कोफिशिएंट है और कांस्टेंट कोफिशिएंट के साथ साथ विशेष बात है कि प्रत्येक इक्वेशन में केवल एक वेरिएबल है, एक डिपेंडेंट वेरिएबल है, जैसा कि हमने इक्वेशन सात और आठ में दिखाया था। तो अब हम इस तरह के जो इक्वेशंस मिल रही हैं, जो नॉर्मल कोऑर्डिनेट्स को सॉल्व करके हम इस तरह से जो वाइब्रेशंस हमें मिलते हैं, हम उस सिस्टम को नॉर्मल मोड ऑफ वाइब्रेशन कहते हैं। किसी भी कपल्ड सिस्टम के नॉर्मल कोऑर्डिनेट से यूज करने पर सरल आवर्त गति की जो भी कंपन विधा कहलाती है उसको हम कंपन विधा कहेंगे, सामान्य विधा कहेंगे, और इसके संगत जो आवृत्ति है उस आवृत्ति को नॉर्मल मोड फ्रीक्वेंसी कहेंगे। जैसे कि अब हमने देखिएगा इस केस में हमने दो तरह की फ्रीक्वेंसी ली थी, ओमेगा वन और ओमेगा टू। अब हम इन दोनों बातों को समझ लेते हैं। मान लीजिएगा कि आपने दो coupled simple harmonic oscillators connect किए हैं और कोऑर्डिनेट कैपिटल एक्स और वाई हैं। मान लीजिएगा दोनों साम्य स्थिति से रिलीज कर दिए गए हैं और इस प्रकार किए गए हैं कि दोनों समान कला में हैं, दोनों के जो विस्थापन है वह भी समान है। तो निश्चित रूप से ऐसी स्थिति में दोलक अपनी प्राकृतिक आवृत्ति के समान आवृत्ति से सरलावर्त गति करेंगे, समान कला में रहेंगे और यह first normal mode of vibration कहलाएगा। और first normal mode of vibration से संबंधित जो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेशंस की होगी हम उसको प्रथम सामान्य विधा आवृत्ति कहेंगे, first normal mode of vibration frequency बोलेंगे। तो इस केस में x1 बराबर x2 है और ओमेगा वन का जो मान निकला है वो ओमेगा ज़ीरो स्क्वायर जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी है ओमेगा ज़ीरो का मान square root of G by L होगा। परंतु यदि दोनों जो ऑसिलेटर्स हैं उनके विस्थापन तो समान हो परंतु कला विपरीत हो, दोनों विपरीत कला में हो और साम्य स्थिति से इस प्रकार से हम उनको रिलीज कर दें, विस्थापित कर दिया जाए कि दोनों के जो विस्थापन के मान हैं वो x1 बराबर माइनस एक्स टू हो जाए और अर्थात विपरीत कला में हो तब कपलिंग इफेक्ट प्रभावी होगा और उस केस में ये सरल आवर्त गति करेंगे, विपरीत कला में होंगे। अब विशेष बात यह है कि उनकी आवृत्ति पूर्व आवृत्ति से भिन्न होगी। अब जो आवृत्ति का मान है वो पूर्व आवृत्ति यानी ओमेगा ज़ीरो कहा, ओमेगा वन कहा, उससे ज़्यादा होगी और ओमेगा टू का जो मान है अब वो कितना आएगा, square root of G by L plus two K by M, square root of G by L plus K by M, two K by M. आपको ध्यान है मैंने जी बाई एल को जो मान कहा था, जी बाई एल को हमने ओमेगा ज़ीरो स्क्वायर कहा था, तो हम इसमें लिख सकते हैं omega zero square plus two omega C square square root. यहाँ पर omega zero square is equals to G by L है, अर्थात omega zero is equals to square root of G by L, जबकि omega C square is equals to K by M. तो इस केस में हमको जो फ्रीक्वेंसी मिल रही है जब दोनों ऑसिलेटर विपरीत कला में हैं तो पूर्व आवृत्ति से ज़्यादा मिल रही है और ये जो फ्रीक्वेंसी निकल के आई है हम इसको second normal mode of vibration की फ्रीक्वेंसी कहेंगे अथवा हम इसको जो बोलेंगे वो द्वितीय सामान्य विधा आवृत्ति कहेंगे और ये जो कंपन विधा है हम इसको second normal mode of vibrations कहेंगे, अर्थात द्वितीय सामान्य कंपन विधा कहेंगे। तो आज हमने जो कपल्ड ऑसिलेटर्स हैं, कपल्ड ऑसिलेटर्स की किस प्रकार की गति होगी, उस गति का अध्ययन करने के लिए नॉर्मल कोऑर्डिनेट्स डिफाइन करने हैं और नॉर्मल कोऑर्डिनेट के संगत फिर हमें उस सामान्य कंपन विधाएँ और उनकी आवृत्तियाँ क्या होंगी इसकी जानकारी हमने की है। जैसे अभी हमने ये टू सिस्टम लिया है, अगले आर्टिकल में इस प्रकार के जो कपल्ड ऑसिलेटर्स हैं, मान लीजिए हम उनकी संख्या कैपिटल एन लेंगे, उस संख्या को और वृद्धि करेंगे, जैसा कि नेचर में क्रिस्टल स्ट्रक्चर वगैरह में होता है, हम उसका अध्ययन सीखेंगे। धन्यवाद।